आज सतगुरुवार के वरदानी दिवस की आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ।
ओम शांति। आज 15 फरवरी 2024 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज सतगुरुवार वरदानी दिवस है। आँख खुलते ही परम सतगुरु हमें वरदानी दृष्टि के साथ मधुर और सुखद वरदान देते हैं। शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलने वाले शुभ चिंतक भव। सदा समर्थ रहने के लिए शुभ चिंतन और शुभ चिंतक बनने की आवश्यकता है। जो सदा शुभ चिंतन करते हैं, वही शुभ चिंतक बन सकते हैं। नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलने का साधन शुभ चिंतन है। बहुत सी आत्माएँ हैं जो वाणी से नहीं बदलती, उनके लिए शुभ वृत्ति से शुभ भावना, शुभ कामना देने वाले ही शुभ चिंतक हैं। आज बाबा ने विशेष रूप से बताया कि मैं कांटों को फूल बनाने की सेवा करता हूँ। कोई तो बड़े बड़े कांटे हैं, कोई छोटे कांटे हैं। बाबा का प्यार कांटों से भी है, फूलों से भी है। कांटों को फूल बना देना ये बाबा की बहुत बड़ी सेवा है। बाबा के पास जो बच्चे धारणा करने वाले हैं, उनकी निशानी है, वो कमाल करके दिखाएँगे, नष्टो मोहा होंगे, अवस्था अचल अडोल होगी। कुछ भी हो जाए तुम्हें रोना नहीं। अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, बीबी मरे तो भी हलवा खाना। तुम बच्चों की अवस्था अचल अडोल होनी चाहिए। पहले बाबा का बन जाना है। बाबा का बन जाना अर्थात निश्चय बुद्धि बन जाना। ऐसे बच्चे नष्टो मोहा बन जाते हैं। उनकी बुद्धि में रहता है, मेरा तो एक बाबा, दूसरा ना कोई। यहाँ पर ना तो हाथ जोड़ने की आवश्यकता है, ना माथा टेकने की आवश्यकता है, ना आशीर्वाद की ज़रूरत है। चलते फिरते, उठते बैठते एक बाबा को याद करना है। जब हम बाबा को याद करते हैं तो बाबा अपनी तरफ़ खींचते हैं, माया अपनी तरफ़ खींचती है। तुम बच्चों को बाबा की याद से माया जीत बनना है। किसी को भी दुख नहीं देना है, दिव्य गुणों को धारण करना है। इसे बाबा बहुत मीठा, बहुत प्यारा है, तुम्हें भी सबको सुख देना है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग।
बाबा कहते, मीठे बच्चे, बाप आए हैं कांटों को फूल बनाने। बाप का प्यार कांटों से भी है और फूलों से भी है। कांटों को ही फूल बनाने की मेहनत करते हैं। प्रश्न है, जिन बच्चों में ज्ञान की धारणा होगी, उनकी निशानी क्या होगी? वह कमाल करके दिखाएँगे। वह अपना और दूसरों का कल्याण करने के बगैर रह नहीं सकते। तीर लग गया तो नष्ट मोहा बन रूहानी सर्विस में लग जाएँगे। उनकी अवस्था एक रस अचल अडोल होगी। कभी कोई बेसमझी का काम नहीं करेंगे। किसी को भी दुख नहीं देंगे। अवगुण रूपी कांटों को निकालते जाएँगे। अवगुण रूपी कांटों को निकालते जाएँगे। ओम शांति। ये तो बच्चे जानते हैं कि बाप बड़ी लीवर घड़ी है। एक्यूरेट टाइम पर बाप आते हैं कांटों को फूल बनाने। सेकंड में, सेकंड भी कम जास्ती नहीं होगा। ये भी मीठे मीठे बच्चे जानते हैं, इस समय है कलयुगी कांटों का जंगल। तो फूल वा, फूल वालों को ये महसूसता आनी चाहिए कि हम फूल बन रहे हैं। पहले हम सब कांटे, कोई छोटे कोई बड़े बहुत दुख देते हैं, कोई बहुत दुख देता कोई थोड़ा। अब बाप का प्यार तो सबसे है, गायन भी है, कांटों से भी प्यार, फूलों से भी प्यार। पहले किससे प्यार है? ज़रूर इस समय कांटों से प्यार है। इतना प्यार है जो मेहनत कर उनको कांटों से फूल बनाते हैं। इतना प्यार है जो मेहनत कर कांटों को फूल बनाते हैं। आते ही कांटों की दुनिया में है, इसमें सर्वव्यापी की बात तो हो नहीं सकती। एक ही एक ही महिमा होती है, महिमा होती है आत्मा की। जब आत्मा शरीर रूपी वस्त्र धारण कर पाठ बजाती है, श्रेष्ठाचारी भी आत्मा बनती है, भ्रष्टाचारी भी आत्मा ही बनती है। आत्मा शरीर धारण कर जैसा जैसा कर्म करती है, उस अनुसार कहा जाता है कि ये कुकर्मी है या सुकर्मी है। आत्मा ही अच्छा या बुरा कर्म करती है। अब बाबा कहते अपने आप से पूछो कि मैं सतयुगी दैवी फूल हूँ या कलयुगी आसुरी कांटा हूँ। कहाँ सतयुग कहाँ कलयुग, फर्क तो है।
कांटे जो होते हैं वो अपने को फूल बना न सके। फूल लेते हैं, फूल होते हैं सतयुग में, कलयुग में होते नहीं। अब ये है संगम युग, जब तुम कांटों से फूल बनते हो। टीचर लेसन देते हैं तो बच्चों का काम है उसको रिफाइन कर बताना। उसमें ये भी लिखो कि अगर फूल बनना चाहते हो तो अपने को आत्मा समझो और फूल बनाने वाले परमपिता परमात्मा को याद करो, तो तुम्हारे अवगुण निकलते जाएँगे और तुम सतो प्रधान फूल बन जाएँगे। बाप निबंध देते हैं तो बच्चों का काम है करेक्ट कर छपाना। तो सभी मनुष्य सोच में पड़ जाएं, ये पढ़ाई है। बाबा तुम्हें बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी समझाते हैं। समझाया जाता है ये विकारी काम दुख देने का नहीं करना है। दुख हरता सुख करता बाप की महिमा है। जहाँ तुम भी सीख रहे हो कि किसी को दुख नहीं देना है। बाप शिक्षा देते हैं, सदैव सबको सुख देते रहो। ये अवस्था कोई जल्दी नहीं बनती। सेकंड में बाप का वर्षा तो ले सकते हैं, बाकी लाइक बनने में टाइम लगता है। समझते हैं समझते हैं बाप का वर्षा है स्वर्ग की बादशाही। तुम समझते होंगे परलौकिक बाप से भारत को स्वर्ग की बादशाही मिली थी। तुम सब विश्व के मालिक थे। ये तो तुम बच्चों के अंदर में खुशी होनी चाहिए। कल की बात है जब तुम स्वर्ग के मालिक थे। मनुष्य कह देते लाखों वर्ष, सारे कल्प की आज भी पाँच हजार वर्ष है, बहुत फर्क है। ज्ञान का सागर एक ही बेहद का बाप है, उनसे दैवी गुण धारण करने चाहिए। ये दुनिया के मनुष्य दिन प्रतिदिन तमो प्रधान बनते जाते हैं, जास्ती अवगुण सीखते जाते हैं। आगे इतना करप्शन, एडल्ट्रेशन, भ्रष्टाचार नहीं था, अब बढ़ता जाता है, अब बढ़ता जाता है। अभी तुम बाप की याद के बल से सतो प्रधान बनते जा रहे हो। जैसे उतरते हो वैसे फिर जाना होता है। पहले तो बाप मिला, उसकी खुशी होगी, कनेक्शन जुटा, उसकी खुशी, फिर है याद की यात्रा। जिसने जास्ती भक्ति की होगी उनकी जास्ती याद की यात्रा होगी। बहुत बच्चे कहते हैं बाबा याद ठहरती नहीं। भक्ति में भी ऐसा होता, कथा सुनने बैठते हैं, बुद्धि और और तरफ़ भाग जाती है। सुनाने वाला देखता रहता है, फिर अचानक पूछते हैं, हमने क्या सुनाया? तो वायरे हो जाते हैं, मूंझ जाते हैं। अचानक पूछते हमने क्या सुनाया? तो वायरे हो जाते मूंझ जाते और कोई झट बता देंगे, सब तो एक जैसे होते नहीं। भले यहाँ बैठे हैं, परंतु धारणा कुछ भी नहीं। अगर धारणा होती है तो कमाल कर दिखाएँ। वे अपना और दूसरों का कल्याण करने बगैर रह नहीं सकते। जिनको धारणा होती है तो कमाल कर दिखाते हैं। अपना व दूसरों का कल्याण करने बगैर रह नहीं सकते। बल्कि इसको घर में बहुत सुख है, महल, मोटरें, गाड़ी आदि हैं, परंतु एक बार तीर लग गया तो बस फिर वे अपने पति को कहेंगे, हम ये रूहानी सर्विस करना चाहते हैं। परंतु माया बड़ी ज़बरदस्त है, करने नहीं देती, सेवा भी नहीं करने देती। मोह है ना, इतने महल, इतने सब कुछ छोड़ें कैसे? अरे पहले पहले ये सब भागे थे, सब कुछ छोड़ करके, बड़े बड़े लखपति करोड़पति घर की थी, सब छोड़कर चली आई। पर कहेंगे वाह तकदीर वाह, आज इतनी ताकत नहीं है छोड़ने की। बाप समझाते हैं, अरे तुम स्वर्ग के मालिक पूज्य बनते हो। बाप गारंटी करते हैं इक्कीस जन्म तुम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, एवर हेल्दी, इक्कीस जन्मों तक रहेंगे। तुम भल रहो पति के पास, सिर्फ उनकी छुट्टी लो कि मैं पवित्र बनूँगी और बनाऊँगी, ये तुम्हारा फ़र्ज़ है। बाप को याद करना, जिससे अपार सुख मिलता है उसको याद करना। फिर याद करते करते तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएँगे। कितनी समझ की बात है। शरीर का कोई भरोसा नहीं, बाप का तो बन जाओ, उन जैसी प्यारी चीज़ और कोई है नहीं। बाप विश्व का मालिक बनाते हैं, कहते हैं जितना चाहो उतना पुरुषार्थ कर सतो प्रधान बन जाओ, तुम अपार सुख देखेंगे। बाबा स्वर्ग का द्वार इन नारियों से खुलवाते हैं। माताओं पर ही ज्ञान का कलश रखा जाता है। बाबा ने माताओं को ही ट्रस्टी बनाया था ना, अपना सब कुछ बाबा ने देकर माताओं को ट्रस्टी बनाया, संभालो। अब कुछ सब कुछ तुम माताएँ ही संभालो, इनके द्वारा कलश रखा ना। माताओं पर ही ज्ञान का कलश रखा जाता है। बाबा ने माताओं को ही ट्रस्टी बनाया था, ब्रह्मा बाबा ने। सब कुछ तुम माताएँ संभालो, इनके द्वारा कलश रखा था। फिर इन्होंने लिख दिया, सागर मंथन किया, अमृत का कलश लक्ष्मी को दिया। अभी तुम जानते हो, इस समय बाबा स्वर्ग का द्वार खोल रहे हैं। तो क्यों ना बाबा से वर्षा लें, क्यों ना विजयमाला में पिरोएँ, महावीर बने। बाप को बुलाते ही हैं पति दुनिया पति शरीर में। निर्वाण धाम छोड़ कर आओ। बाप कहते, ड्रामा अनुसार मुझे भी कांटों की दुनिया में आना पड़ता है। ज़रूर प्यार है ना, बगैर प्यार मैं फूल कैसे बनाऊंगा। अभी तुम कलयुगी कांटों से सतयुगी देवता सतो प्रधान विश्व के मालिक बनते हो। कितना प्यार है। फिर बाबा प्यार से समझाते हैं, कुमारी फूल है तब तो सब उनके चरणों में गिरते हैं। वह जब कांटा बनती है तो उसी को ये सबको माथा झुकाना पड़ता है। कुमारी फूल है तब तो सब उनके चरणों में पड़ते हैं। जब कांटा पतित बनती है तो सबको उसको माथा टेकना पड़ता है। तो क्या करना चाहिए? कुमारी तो निर्विकारी है ना, बल जन्म विकार से लिया। जैसे संन्यासी जन्म विकार से लेते हैं ना, शादी कर फिर घर बार को तलाक देते हैं, उन्हें फिर महान आत्मा कहते हैं। कहाँ वो सतयुग के महान आत्मा विश्व के मालिक, कहाँ जे कलयुग के। तब बाबा ने कहा, प्रश्न लिखो कि कलयुगी कांटे हो या सतयुगी फूल हो, भ्रष्टाचारी हो या श्रेष्ठाचारी। फिर बाबा कहते, ये है भ्रष्टाचारी दुनिया, जबकि रावण का राज्य है। कहते हैं आसुरी राज्य, राक्षस राज्य है, परंतु अपने को कोई समझता थोड़ी है। अब तुम बच्चे युक्ति से प्रश्न पूछते हो, तब ये आपे समझते हैं कि बराबर हम तो कामी क्रोधी लोभी हैं। पर दर्शनी में भी ऐसे ऐसे लिखो तो उनको फीलिंग आए कि मैं तो कलयुगी कांटा हूँ। ऐसे ऐसे प्रश्न हो जिसे फील करें कि हम कांटे हैं, कामी हैं, क्रोधी हैं, लोभी हैं। अब तुम फूल बनो। बाबा तो एवर फूल है, वह कभी कांटा बनते नहीं, बाकी सब कांटे बनते हैं। वह फूल कहते हैं, तुमको भी मैं आकर कांटों से फूल बनाता हूँ, तुम मुझे याद करो। माया कितनी प्रबल है।
बाप तुमको अपनी तरफ खींचते हैं, माया अपनी तरफ खींचती है। ये है पुरानी जुत्ती अर्थात शरीर। आत्मा को पहले नई जुत्ती मिलती, शरीर मिलता, फिर वो धीरे धीरे पुरानी होती। इस समय सब पुराने तमो प्रधान हैं। मैं तुमको मखमल की परी बना देता हूँ। जब आत्मा प्योर होती है तो शरीर भी मखमल का होता है, नो डिफेक्ट, जिसमें कोई डिफेक्ट नहीं। जहाँ तो बहुत डिफेक्ट हैं, बीमारियाँ हैं, वहाँ के फीचर देखो कितने सुंदर हैं। तो फीचर तो यहाँ ऐसे कोई बना ना सके। अब बाप भी कहते हम कितना ऊंच बनाते हैं, परंतु तुम बच्चे घर गृहस्थ में रहकर कमल फूल समान पवित्र बनो और जन्म जन्मांतर जो कट चढ़ी हुई है उसको निकालने के लिए योग अग्नि है। इसमें सब पाप भस्म हो जाते हैं। तुम पक्का सोना बन जाएंगे। खाद निकालने की युक्ति बाप बहुत अच्छी बताते हैं। माँ मेकम याद करो, तुम्हारी बुद्धि में ये ज्ञान है। आत्मा भी बहुत छोटी है, बड़ी हो तो इसमें प्रवेश भी न कर सके। आत्मा को देखने के लिए डॉक्टर बहुत माथा मारते हैं, परंतु देखने में नहीं आती, इतनी सूक्ष्म है। साक्षात्कार होता है, परंतु साक्षात्कार से तो कोई समझ नहीं सकते। समझो तुमको वैकुंठ का साक्षात्कार हुआ, लेकिन इससे फ़ायदा क्या? वैकुंठवासी तब बनेंगे जब पुरानी दुनिया ख़त्म हो। इसके लिए तुम योग का अभ्यास करो। तो बाप समझाते, मीठे बच्चे, कांटों से भी प्यार होता, सबसे जास्ती प्यार का सागर एक बाप है। तुम बच्चे भी मीठे बनते जाते हो। बाप कहते अपने को आत्मा समझ, भाई भाई समझो, ताकि क्रिमिनल आसार निकल जाए। भाई बहन के संबंध से भी बुद्धि चलायमान होती है, इसलिए भाई भाई को देखो। शांति धाम में तो शरीर भी नहीं जो भान आए या मोह आए। बाप आत्माओं को ही पढ़ाते हैं, तो तुम भी अपने को आत्मा समझो। ये शरीर विनाशी है, इनसे तो इनसे थोड़ी दिल लगानी है। सतयुग में इनसे प्रीत होती नहीं, क्योंकि आत्मिक दृष्टि रहती है। मोहजीत राजा की भी कथा है। इसलिए बाबा कहते बच्चे खबरदार रहना, अम्मा मरे बीवी मरे कभी रोना नहीं। ये प्रतिज्ञा करो, कोई भी मरे हम कभी रोएंगे नहीं।
तुम अपने बाप को याद करो तो याद करते करते सतो प्रधान बन जाएँगे। पुरुषार्थ से जो चाहो सो बन सकते हो। ये संगम युग का समय ऐसा है, पुरुषार्थ से जो चाहो सो बन सकते हो। बाप तो समझते हैं, जितना पुरुषार्थ कल पहले किया उतना तो होगा ही, वह तो करेंगे ही। बाप तो इस समय गरीब निवास है, दान भी गरीबों को दिया जाता है। बाप खुद कहते हैं, मैं भी साधारण तन में आता हूँ, ना गरीब ना साहूकार। तुम बच्चे ही बाप को जानते हो। बाप ऐसा धर्म स्थापन करते हैं जहाँ दुख का नाम निशान नहीं रहेगा। भक्ति मार्ग में मनुष्य आशीर्वाद मांगते हैं, जहाँ तो आशीर्वाद कृपा की कोई बात नहीं, जहाँ तो पढ़ाई है, पुरुषार्थ है। माथा किसको टेकेंगे? बाप तो बिंदी है, बड़ी चीज़ हो तो माथा टेक सके, छोटी चीज़ को तो माथा भी नहीं टेक सकते। हाथ किसको जोड़ेंगे? ये भक्ति मार्ग की निशानियाँ सब गुम हो जाती हैं। हाथ जोड़ना ये भक्ति मार्ग की निशानी है। हम आपस में भाई बहन हैं, घर में हाथ जोड़ते हैं क्या? बच्चा मांगते हैं तो वारिस बनाने के लिए। भक्ति मार्ग में भी बच्चा मांगते हैं तो वारिस बनाने के लिए, बच्चा मालिक ठहराना, इसलिए बाप आकर बच्चों को नमस्ते करते हैं। बाप तो बच्चों का सर्वेंट है। कितना ऊंचा बाप और कितना निर्माणता, ऐसे हम बच्चों को भी बनना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों को माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, कितनी ऊंची मंजिल पर ले जाते हो, रूहानी मस्ती चढ़ाते हो। धारणा के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, नाशी शरीर से दिल नहीं लगानी है, मोह जीत बनना है। प्रतिज्ञा करो, कोई भी शरीर छोड़े हम कभी रोएंगे नहीं। दूसरा, बाप समान मीठा बनना है, सबको सुख देना है, किसी को दुख नहीं देना है। कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है, अपना और दूसरों का कल्याण करना है। अब है वरदान। आज सतगुरुवार प्यारे बाबा का वरदानी हाथ सिर पर अनुभव करते हुए ये महसूस करेंगे।
शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करने वाले शुभ चिंतक भव। सदा समर्थ रहने के लिए सिर्फ दो शब्द याद रखो, शुभ चिंतन और शुभ चिंतक। शुभ चिंतन से नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन कर सकते हो। शुभ चिंतन और शुभ चिंतक, इन दोनों का आपस में गहरा संबंध है। अगर शुभ चिंतन नहीं तो शुभ चिंतक भी नहीं बन सकते। वर्तमान समय दोनों बातों का टेंशन रखो, क्योंकि बहुत सी समस्याएं ऐसी हैं, लोग ऐसे हैं जो वाणी से नहीं समझते, लेकिन शुभ चिंतन शुभ चिंतक से बदल जाएंगे। स्लोगन है, ज्ञान रत्नों से, गुण और शक्तियों से खेलो, मिट्टी से नहीं। ज्ञान रत्नों से, गुण और शक्तियों से खेलो, मिट्टी से नहीं।
आज का अव्यक्त ज्ञान मोती बहुत विशेष है, सभी भाई बहनें जरूर सुने। अव्यक्त ज्ञान मोती सुनने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।